स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर और आज हम बात करने वाले हैं Uric acid test के बारे में। कंप्लीट प्रैक्टिकल वीडियो देखेंगे। उससे पहले जो हमारे पास लिटरेचर है रिएजेंट का, उसको हम थोड़ा सा रीड आउट कर लेते हैं, समझ लेते हैं क्या कैसा होता है। जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो हम देखेंगे। क्लिनिकल सिग्निफिकेंस जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है यूरिक एसिड का। तो यहाँ पर क्लिनिकल सिग्निफिकेंस आपको देखने को मिल रहा होगा कि कब इंक्रीज होगा, ठीक है, लेवल यूरिक एसिड का। तो ये गोट में, अर्थराइटिस में, इम्पेयर्ड रीनल फंक्शन में, इतना आप याद रखेंगे। और डिक्रीज कब होगा, level found in yellow atrophy of the liver में, ठीक है। तो ये क्लिनिकल सिग्निफिकेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रिंसिपल हम जब थ्योरी क्लास लेंगे तब आपको बता देंगे डिटेल में। प्रिंसिपल यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद किट में कंपोनेंट्स क्या क्या आते हैं, यूरिक एसिड का रिएजेंट, ठीक है, आपको मिलता है और स्टैंडर्ड मिलता है। दो चीज़ें आपको देखने को मिलता है यूरिक एसिड का, एक तो रिएजेंट होता है और एक स्टैंडर्ड होता है। दो बॉटल आपको देखने को मिलता है, अभी हम प्रैक्टिकल दिखाएंगे आपको, ठीक है। रिएजेंट प्रिपरेशन, ये रेडी टू यूज आते हैं, चाहे स्टैंडर्ड हो या फिर रिएजेंट हो, दोनों रेडी टू यूज आता है, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है इसमें। और रिएजेंट को स्टोरेज करना है दो से आठ डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। ओपन वाइल स्टेबिलिटी इसकी चार वीक है, दो से आठ डिग्री सेल्सियस पर आपको रखना है। ऑन बोर्ड कैलिब्रेशन स्टेबिलिटी इसकी ट्वेंटी डेज़ की है। रिएजेंट का ख़राब कब हो सकता है, क्या क्या प्रिकॉशंस रखना है, ये सारी जानकारी आपको इसमें दिया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको ध्यान में रखना है। आपके रिएजेंट किट के साथ जो लिटरेचर आता है उसको ध्यान से पढ़ना है प्रैक्टिकल करने से पहले। दूसरा चीज़ है हमारे पास यहाँ पर सैंपल। सैंपल हम सीरम यूज करते हैं, ठीक है, तो हम सैंपल सीरम यूज करेंगे। उसके बाद इंटरफेरेंस देख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको आता है मटेरियल प्रोवाइड क्या क्या है, यूरिक एसिड का रिएजेंट, स्टैंडर्ड, दो ही चीज़ आपको देखने को मिलता है। और बाकी क्या क्या चीज़ ज़रूरत होगा अपने को, पिपेट्स की ज़रूरत होगा, टिप्स का, टेस्ट ट्यूब चाहिए, रैक चाहिए, टाइमर चाहिए, इंक्यूबेटर और एनालाइजर। तो अब कुछ एनालाइजर जो सेमी ऑटोमेटिक है उसी में इंक्यूबेटर आता है, तो ज़रूरत है नहीं अलग से, और नहीं आता है तो इंक्यूबेटर चाहिए आपको। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ टेस्ट पैरामीटर है। ये टेस्ट पैरामीटर जो आपके लिटरेचर में आता है वही टेस्ट पैरामीटर आपको अपने सेमी ऑटोमेटिक biochemistry एनालाइजर में सेट करना है, प्रोग्रामिंग करना है। ये मैंने अलग अलग टेस्ट में बताया हुआ है ऑलरेडी पहले, तो हर टेस्ट में हम नहीं बता रहे हैं, बहुत सिंपल प्रोसेस होता है। आपको प्रोग्रामिंग वाले सेक्शन में जाना है, पैरामीटर सेट करना है, जो टेस्ट आप परफॉर्म कर रहे हैं, जिस लिटरेचर को आप फॉलो करेंगे उसका पैरामीटर सारा कुछ सेट कर देंगे। लगभग लगभग सेम होता है, थोड़ा बहुत अंतर आता है, ठीक है। Mode of reaction end point कर देंगे और रिएक्शन का स्लोप कौन सा है, इंक्रीजिंग है। वेवलेंथ वन यहाँ पर दिया है पाँच सौ छियालीस या पाँच सौ चालीस से पाँच सौ साठ के बीच में। वेवलेंथ सेकेंड आपका छः सौ तीस नैनोमीटर है।
टेम्परेचर आपका थर्टी सेवन होने वाला है, स्टैंडर्ड कंसंट्रेशन आठ M G per decilitre. Blank आपका रिएजेंट होगा, ठीक है, रिएजेंट को ही एज ए ब्लैंक मानेंगे हम, अभी टेस्ट परफॉर्म करके देखेंगे, आपको बताएंगे। इंक्यूबेशन टाइम आपको पाँच मिनट देना है। लीनियरिटी पच्चीस M G per decilitre, sample volume पच्चीस माइक्रोलीटर और रिएजेंट वॉल्यूम एक हज़ार माइक्रोलीटर दिया है। इसको आप हाफ भी कर सकते हो, ठीक है, क्यूवेट वन सेंटीमीटर लाइट पार्ट। तो इस तरीके से आपको ये सिंपल पैरामीटर है जो कि आपको सेट कर लेना है, ठीक। यूनिट वगैरह ये सारा चीज़ दिया है, कैलिब्रेशन आपको करके हम पूरा अभी दिखाने वाले हैं। ये प्रोसीजर है, इस प्रोसीजर को आपको फॉलो करना है। ये प्रोसीजर दिया हुआ है। तो ब्लैंक, एक ट्यूब ब्लैंक का लेना है, एक स्टैंडर्ड का और एक सैंपल का लेना है। रिएजेंट हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, वन थाउजेंड माइक्रोलीटर का हम करने वाले हैं पाँच सौ, तो ये भी आपका हो जाएगा पाँच सौ माइक्रोलीटर और ये एक हज़ार भी पाँच सौ माइक्रोलीटर हो जाएगा। सिंपल है, अब आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा। हज़ार का हमने हाफ कर लिया। अब यहाँ पर स्टैंडर्ड और सैंपल है, तो ये हमने ट्वेंटी फाइव का कर लिया है थर्टी माइक्रोलीटर, ठीक है, थर्टीन, इसको भी हमने कर लिया है थर्टीन माइक्रोलीटर। सिंपल, तेरह तेरह साढ़े बारह करेंगे तो तेरह, ठीक है, इतना हमने कर लिया है। बाकी आपको इंक्यूबेट करना है फाइव मिनट्स। ये सारा चीज़ लेने के बाद अभी हम प्रैक्टिकल करके आपको दिखाने वाले हैं, जिसमें आपको कंप्लीट मालूम चलेगा। जो है रेफरेंस रेंज का आता है, तो रेफरेंस रेंज आप देख लें और एग्जाम में पूछे जाते हैं। चाइल्ड का दो से पाँच M G per decilitre, adult male का तीन दशमलव पाँच से लेकर सात दशमलव दो M G per decilitre, adult female का दो दशमलव छः से छः एम जी पर डेसीलीटर है और यूरिन में ढाई सौ से सात सौ पचास M G twenty four hour urine में, ठीक है। तो इस तरीके से है आपका। बाकी इतना ही था। चलिए हम प्रैक्टिकल करके देख लेते हैं किस तरीके से हमें टेस्ट परफॉर्म करना है। हमारे पास रिएजेंट की किट है और इस किट के अंदर आपको क्या-क्या मिलने वाला है। यूरिक एसिड यहाँ पर देखने को मिल रहा है आपको, ठीक है। तो इस किट के अंदर आपको तीन बॉटल देखने को मिलता है। दो बॉटल जो कि आपके यूरिक एसिड के रिएजेंट हैं और ये रिएजेंट बॉटल आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। आर वन इसको आप बोल सकते हैं, आर वन लिखा, लिखा हुआ है, पचास एम एल का एक बॉटल है इसमें। और दूसरा जो छोटी बॉटल आता है ये आपके स्टैंडर्ड के लिए है, तो ये बॉटल छोटी वाली जो है are to आप इसको कह सकते हैं और ये आपका स्टैंडर्ड का है, ठीक है। यूरिक एसिड स्टैंडर्ड यहाँ पर मेंशन रहता है। तो इस तरीके से आपके किट के अंदर दो रिएजेंट आते हैं, रिएजेंट आप देख सकते हैं। और उसके बाद एक लिटरेचर आता है जिसको मैंने ऑलरेडी आप लोगों को एक्सप्लेन करके दिया हुआ है। ये चार एम एल की एक छोटी सी बॉटल है। अब हमारे पास तीन ट्यूब लेना है, तीन टेस्ट ट्यूब हमने ले लिया है, एक को ब्लैंक कर दिया, एक को स्टैंडर्ड कर दिया है और उसके बाद एक को टेस्ट, इस तरीके से हमने लेबल्ड करके रखा हुआ है। उसके बाद हमारे पास दो पिपेट हैं, माइक्रो पिपेट, जो कि हमने थर्टीन माइक्रोलीटर सेट करके रखा है और एक पाँच सौ माइक्रोलीटर, ठीक। और ये दो रिएजेंट की बोतल हमने आपको दिखाया हुआ है। ये हमारे पास सीरम का सैंपल है जिसमें हमें टेस्ट परफॉर्म करना है और इसमें हमें यूरिक एसिड को मालूम करना है, पता लगाना है इसमें यूरिक एसिड कितना है। अब हमारा काम स्टार्ट होता है। हमारे हमने माइक्रो पिपेट लिया हुआ है और रिएजेंट आर वन ले लिया हमने और माइक्रो पिपेट हमारा 500 माइक्रोलीटर सेट है। अब 500 माइक्रोलीटर हम आर वन रिएजेंट लेंगे और तीनों टेस्ट ट्यूब में 500 500 माइक्रोलीटर हमें ऐड करना है। हमने 500 माइक्रोलीटर लिया, सबसे पहले ब्लैंक वाले में हमने ऐड कर दिया, ठीक है। इस तरीके से हमने ब्लैंक वाले में 500 माइक्रोलीटर रिएजेंट आर वन हमने डाल दिया है। उसके बाद फिर से हमें 500 माइक्रोलीटर आर वन रिएजेंट लेना है और ये हमें स्टैंडर्ड वाले ट्यूब में ऐड कर देना है। तो इस तरीके से हमने स्टैंडर्ड वाले ट्यूब में 500 माइक्रोलीटर आर वन रिएजेंट हमने रख दिया है, ट्रांसफ़र कर दिया है। अब फिर से दोबारा हमें 500 माइक्रोलीटर वही आर वन रिएजेंट लेना है और हम जैसे टेस्ट प्रोसीजर दिखाया था उस तरीके से, और ये टेस्ट वाला हमारा ट्यूब है, इसमें हमने 500 माइक्रोलीटर आर वन रिएजेंट हमने ऐड कर दिया है। तो इतना आपको समझ में आ गया। तो पाँच पाँच सौ माइक्रोलीटर हमने तीनों ट्यूब में ऐड कर दिया है। अब हमारी बारी आती है स्टैंडर्ड की। स्टैंडर्ड वाला ट्यूब है, ये हमें कितना लेना है, हाफ हमने किया था तो थर्टीन माइक्रोलीटर हमने बताया था आपको। तो थर्टीन माइक्रोलीटर हम स्टैंडर्ड वाले जो वाइल है उसमें से हमें स्टैंडर्ड हमने ले लिया है और ये हमें कहाँ ट्रांसफ़र करना है, स्टैंडर्ड वाले ट्यूब में हमने लेबल करके रखा है एस। तो इसमें हमें नीचे तक आप जा कर के आप इसको क्या कर दें, मिक्स कर दें अच्छे से इस तरीके से। और मिक्स करने के बाद और आपको इसको रख देना है। इस तरीके से आप मिक्स कीजिए अच्छे से, प्रॉपर तरीके से मिक्स होना बहुत ज़रूरी है ताकि अच्छे से ये मिक्स हो जाए। अब दूसरा हमारा आता है टेस्ट वाला, जो कि हमारे पास सीरम है। तो सीरम हमें लेना है वही थर्टीन माइक्रोलीटर, ठीक है। थर्टीन माइक्रोलीटर हमने सीरम लिया हुआ है और एक्सेस आप वाइप कर सकते हैं, आपके पास टिश्यू पेपर है तो आप इसको क्या कर सकते हैं, वाइप कर लीजिए, टिश्यू पेपर हमारे पास है। और एक्सेस अगर है तो इस तरीके से आप वाइप कर दें, प्रॉपर तरीके से आप टेस्ट परफॉर्म करें ताकि कोई भी एरर ना हो। और इस तरीके से आपको ये टेस्ट वाला ट्यूब उठाना है और इसमें आपको ऐड कर देना है थर्टीन माइक्रोलीटर सीरम। इस तरीके से ऐड किया, मिक्स करना है प्रॉपर तरीके से। और ब्लैंक में हमने केवल क्या लिया है, रिएजेंट आर वन पाँच सौ माइक्रोलीटर, और कुछ ऐड नहीं करना उसमें, ठीक है। इस तरीके से हमारे पास एनालाइज़र में ही इंक्यूबेटर है, तो यहाँ पर हम तीनों ट्यूब को रख देंगे और वॉच हमें करना है, इस स्टॉप वॉच हम स्टार्ट कर देना है और पाँच मिनट के लिए हमें क्या करना है, इंक्यूबेशन पे रखना है। पाँच मिनट हमारा इंक्यूबेशन हो चुका है। अब हम एनालाइज़र पे जाएंगे, टेस्ट पे जाएंगे, यूरिक एसिड हमारा है, यूरिक एसिड पे क्लिक करेंगे और उसके बाद हमारा प्रोसीजर स्टेप बाय स्टेप आता रहेगा। और यहाँ पर एस्पिरेट वाटर बोल रहा है, ब्लैंक हमें देना है, जो कि हमारे पास ब्लैंक ऑलरेडी है। ब्लैंक वाला ट्यूब हम उठाएंगे और ब्लैंक हमें रिएजेंट ही एज ए ब्लैंक की तरह हम इस्तेमाल कर रहे हैं। 500 माइक्रोलीटर जो हमने ऐड किया था, बटन आप दबाएंगे और ये एनालाइज़र आपका एस्पिरेट कर लेगा ब्लैंक। ब्लैंक की ऑप्टिकल डेंसिटी यहाँ पर आपको मेज़र करके आपका एनालाइज़र दे देगा। ब्लैंक मांगा, हमने ब्लैंक दे दिया, ठीक है। इस तरीके से ये आपको सारा चीज़ परफॉर्म करके एनालाइज़र आपको देता रहेगा, ठीक है। और उसके बाद सेकेंड स्टेप आपको जो बोलेगा, कमांड करेगा, उसी के अकॉर्डिंग आपको चलते रहना है। एनालाइज़र सेम इसी तरीके से प्रोसेस होते हैं, अलग-अलग एनालाइज़र आपको देखने को मिल जाता होगा। अब ये प्रोसेस हो गया कंप्लीट, ठीक है। तब आपको यहाँ पर एनालाइज़र मांग रहा है स्टैंडर्ड, तो इसको आप यस कर दीजिए, ठीक है। कंटिन्यू करना है तो यस कर दीजिए, आपके पास स्टैंडर्ड है, हम इसको यस कर देंगे।
अब आपको उठाना है कौन सा स्टैंडर्ड वाला ट्यूब जिसमें एस लिखा हुआ है, ये हमारा स्टैंडर्ड है। इसमें हमने आर वन पाँच सौ लिया है और उसके बाद are to जो कि स्टैंडर्ड था वो हमने थर्टीन माइक्रोलीटर लिया हुआ है। इसको इस तरीके से पूरा डिप करके और बटन आप दबा दीजिए, ठीक है, इस तरीके से। और अब आपके पास ये एस्पिरेट कर लेगा तो यहाँ पर आपको रीडिंग देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको यहाँ पर एब्जॉर्बेंस पूरा कंसंट्रेशन स्टैंडर्ड की क्या है ये सारा चीज़ मेजर करके एनालाइजर आपको यहाँ पर दिखा देगा। समझ में आ गया भाई, इतना प्रोसीजर क्लियर है। उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस ये क्या बोल रहा है वो आपको देख लेना है। यहाँ पर नेक्स्ट प्रोसेस आपको बोल रहा है analyser going to sample mode. अब आइए सैंपल के लिए बोल रहा है, टेस्ट के लिए, तो इसको आप यस कर दीजिए। आपके पास तीसरा ट्यूब जो रखा हुआ है टेस्ट का जिसमें टी लिखा हुआ है, इसमें हमने आर वन लिया हुआ है पाँच सौ माइक्रोलीटर और थर्टीन माइक्रोलीटर सीरम लिया हुआ है पेशेंट का। इसको आपको बटन दबा देना है, एस्पिरेट करेगा एनालाइजर। उसके बाद यहाँ पर आपको रीडिंग शो होगा, ये आप देख सकते हैं। इस तरीके से एनालाइजर आपको रीडिंग देगा, कितना दे रहा है, रिजल्ट, सैंपल आईडी, यूनिट, ये सारा कुछ आपको यहाँ पर एब्जॉर्बेंस, ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलेगा। राइट साइड में आप देखेंगे ब्लू कलर के जो दिया हुआ है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, रिजल्ट दिख रहा है आपको सभी को। देखिए टाइमिंग कंप्लीट हो गया, रिजल्ट दे रहा है चार दशमलव जीरो, मतलब ये नॉर्मल है यूरिक एसिड आपका, जो कि हमने रेफरेंस रेंज आपको बताया था, तो इस तरीके से था। पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें। Thank you so much.